लोबे साथियो ते हारां दा मौसम आगया है ते तौनू सार यानू टेर सारियां वदाया हो न पर करोना दा डर हले टलिया नहीं इस करके सावदान रहना चाहिद है लोग जी हुने पाते चाड़ दा मौसम गुजरे है ते पाते चाड़ दे मौसम तो मैंनू याद आया के पती पतनी एक माल वेच जा रहे सी ते माल दे वेच बड़ियां फैशनेबल दुकानाओं दियाने फैशन दियां डिजाइनर दियां दुकानाओं दियाने उथे बार एक बड़ी खूब सूरत औरत दा माडल बनेया उया सी जिनने सिरफ छोटे जे कपडे पाए होई संद पतेयां钱 दे कपडे पाए हो संद पतेयां दे कपडे पाए रहोगे पत्चाड़ दा इंतदार करते रहोगे लो जी हुने दुसेरा लंग गया है दुसेरे दा मौसम सी ओ दे तो मैंनू याद आया एक बंदा दसरेया सी के दुसेरे वेच एक करेक्टर है गया बाली बाली दे बारे एक या जानता है कि जदू ओ किसे दे सामने जानता है तो ओ सामने वाले दी अद्धी ताकत बाली दे विच आ जानती है तो ओ आदमी कहने लगया मैंनू ता एंजी महसूस हो है मैं खुद महसूस कीता है जदो मैं कर जाना अपनी कर वाली दे सामने जाना तो मेरी अद्धी ताकत बाली दे विच चली जानती है तो मैं डिगन ल गपहना ति मैंनो आःजे लगदा कई भाली दी रोप कर वाली चाहागई है आँ लो जी दुसैरा गुज़र है ति हूं लवाली आ रही हैति दिवाली बारे हर को ये कह रहा है और लुर्ष दिवाली मनाने चाहिए और ब्लुशन फ्री दिवाली मनाने चाहिए दिया है बड़ी अच्छी गाला है क्योंके pollution तुवें पटाके फिर एना social distance रखना इस करके सानू दिवाली जीड़ी है ना ओ तुवें तो बगार smoke free environment वास्ते मनाने चाहिए दिया है तो किसे ने दसे अभी किस तरह फिर दिवाली मनाई जावे जिदे विच स्मोक ना होवे ते ओ दसन लगया भी ऐस तरह करो सुवेरे सुवेरे पती उठे रसोई विच जावे ते जाके पतनी ने जेड़ी मठाई बनाई ये दिवाली वास्ते ओ खावे तेसे रो पतनी नो एना कवे के एदे नालो वदिया मठे आई ता मेरी माँ बना सक दिया पस फिर सारा दिन पताके चलन गए सारा दिन दिवाली मना सक दिया पलूशन फ्री ओ जी दिवाली दुसेरा फिर एथे बसंत विसाखी सारे तिहार आंदे ने एथे कनेड़ा वेच एक गोरा पुछन लगया एक आदमी नो कि तुसी सारे तिहार मना देओ तुसी क्रिस्मिस भी मना देओ कि तुसी हलोवीन भी मना देओ तो ओ कहन लगया असी ता सारे तिहार मना देओ जी दिन आल खुशी मिले तो गोरा कहन लगया अच्छा तुन केड़ा तिहार मना देओ तो आदमी कहने लगया मैं तहां हफ़ते विच दो वारी अपने कारवाली नू मनांदावां हसदे रवो हसांदे रवो रुसदे रवो मनांदे रवो जिन्दगी जिन्दाबाद लो जी एक आदमी वकील कोल गया तो वकील नू जाके कहिंदा है के मैं अपनी पत्नी तो तलाक लेना चानना ते वकील कहodlesा हाँ जी ठीक है करवा दे आएंगा मैं तो आदमी ने पुछिया कितना क्या ख़र्चा आएगा तो वकील कहन लगया कि पवजा हजार रुपध्य कहर्चा आएगा तो आदमी केंदा है जी विया दी रेजिस्ट्रेशन ता एक हजार रप ये वेची हो जान दिया है तो वकील साव टैन लगे अजादी दी कीमत हमेशा ही वाद हुन दिया पती दे पतनी रामनल बैठे होए सी तो पती ने पतनी दो पुझे हाओ जे एक पासे पैसा होँ तो एक पासे अकल होँ तो तुं किस दो चुनेगी तो पतनी कहने लगी मैं ता पैसा चुकांगी तो पती कहने लगी करती ना ओई गल मैं ता अकल चुकांगा तो पतनी कहने लगी बिलकुल ठीक हैं दियो जिदे को जो चीज नहीं हूँ दी ओ ओई योई चुक दै पती पतनी बैठे सी तब पतनी पती नो कहिंदी जे मैं गुम हो जावां तब तुसी की करोगे तब पती कहिंदा मैं अखबार विच इश्टियार दे दे आँगा तब पतनी खुश होगी तब कहने लगी अच्छा तुसी मैंनो इनना प्यार कर दियो अखबार विच की लिखवाओगे तब पती कहिंदा है जेसनो लबे उससे दी ओ जी ये तो ही मैंनो याद आया के एक आदमी दी पतनी गुम हो गई तब ओ दे दोस्त ने कहा बे तुम फिर पुलीस थाने चे रिपोर्ट क्यों नहीं लिखवांदा कहिंदा है पहला लिखवादे से मेरी पतनी तब अकसरी गुम हो जान दी है पहला लिखवानदा से मैं होन लिखवानी बांद कार देती है वह केंद आ क्यों लिख्वानी बांद कर दिती है जो आधे कियोंके वा लब ले आंक दे एसी। लोबे साथियों होया इस तरहां कि एक रात रात दे तिन वजे तिन डाकू एक कारविच वड़े गे कारविच वड़े यां सार डाकूआ ने उस कारदे मालक नू ते ओदे बच्चिया नू एक कमरे चे बांद कार देता ते एक आदमी ने पस्तौल उस कर दी औरत ते रख दिती औरत दे सिर ते पस्तौल रखे औरत को लोना सारे गैने ओदे उतरवाले बाकी दो जन्या ने सारे डरार वगएरा चेक की ते कैश ले लिया जो कुछ वी सी ले लिया तो फिर एक डाकू औरत नू कैन लगया के जेड़ा तेरे परा ने एक लख दा मुबाइल फोन ते नू अमरीका तो पे जया सी ओ किते है ओ सानू दे औरत गई उन्ने फटा फट सूट केस विचों ओ मुबाइल फोन लबया ते डाकू नू दे लिता दूजा डाकू कहिंदा है तेरी मेरेज अन्वरसरी होने गुजरी है तेरे पती ने तेनू हीरें दा हार देता है ओ किते है लो जी औरत ने फटा फट गई उन्ने जाके हीरें दा हार ले आके डाकू आनू दे देता पर हरान बड़ी सी ओ कहने लगे डाकू जी एक गालता दसो बैट वानू है सारा कुछ पता के वे लगया के मेरे को मेरे परान एक लख दा मॉबाइल पेजिया है मेरे कारवाले ने मेनू हीरें दा हार देता है मेरे जैन्वरसरी ते तो एक डाकू मुस्करा के कहन लगया असी इतने तेरे फेसबुक दे फ्रेंड आ गया ते जे डा आज तुम हलवा बनाया ना जे ओवी बचेया ते सानू ले आके ख्वा दे लो जी ये फेसबुक दी आई गलाओं ओ रहे हैं यहांने तो एक जामदूत आया ते औरत नू कहन दे चल बहु चलिये तेरा वकत खतम हो गया हून चल चलिये तो औरत कहन दी जामराज जी मैनू बस एक मिंट देो तो जामराज कहन लगया तुम एक मिंट की कर लेंगी तो वो औरत कहने दिये मैं अपने फेसबुक ते न अपना स्टैटस अपडेट कर दियांगी ते ए लिख दियांगी के आई एम ट्रेवलिंग टू यम लोक विद यम राज लो जी आई पिछे जे तुफान आया सी खासकरकर कि कैलगरी दी गल कर रहे हैं मैं कैलगरी कैनेडवी की तुफान आया सी ते जिदे नालना करा दा मकान दा बड़ा नुक्सान ऊया सी ते आज कल बड़ी construction चल रही है आज कल टोट पाड़ दी पाजदी मरमत चल रही है ते लिए एस तरह होया के एक ना मिस्तरी आया ते उन्हें कार दी बड़ी सोनी मरमत कीती बड़ा टाइम लाके बड़ी मेनत करके ते कारदा मालक बड़ा खुश होया तो ओ कैन लगया के उन्हें उन्हों पैसे देते जिन्हें देने सी उस तो इलावा उन्हें हजार रुपईया होर दे देता ते कैन लगया ले हजार रुपईया ले ते जाके पाबी जी नू रेस्टोरेंट इज खाना में खुआईं ते ना ले पाबी जी नू पे चिर दखाईं लोग जी ते बाद मिस्टरी एंड त्यार सूट पाया हुया उन्हें ते आगे आके दर्वाजा कड़काया तो आदमी ने दर्वाजा को लेया तो ओ कहने लगया हां भे की गल है कहने जी मैं पापी जी नू लेयना आया हूँ हसदे रवो, हसांदे रवो, कुष रवो, कुष हाल रवो, जिन्दगी, जिन्दबाद